नमस्कार दोस्तों, welcome to one day exam class है। देखिए रेलवे NTPC CBT 2 और रेलवे group d 2022 की एग्जाम डेट आ चुकी है, तो आप लोग भी अपनी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। आज हम आपको रेलवे NTPC CBT 1 जो भी आपका 27/2/2021 की लास्ट शिफ्ट में जो पेपर संपन्न हुआ था, उस पेपर के आज हम आपको जीएस, जीके और जीए क्वेश्चन कराए जा रहे हैं। इस सेट में लगभग जीएस और जीके के 40 क्वेश्चन पूछे गए थे। तो चलिए देखते हैं कि आप इन 40 प्रश्नों में से कितने क्वेश्चन को सही कर पाते हैं। ये हमारा सेट नंबर 13 है। इसके पहले भी हमने आपको ntpc CBT 1 की जीएस और जीके के 12 वीडियोज कराए हुए हैं, उसे आप लोग प्ले स्टोर में जाकर के वहां पर से भी देख सकते हैं। आज का देखिए पहला क्वेश्चन है, चंद्रमा के लिए भारत के पहले अंतरिक्ष यान मिशन चंद्रयान फर्स्ट को किसके द्वारा सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया था? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। चलिए प्रयास करिए आप लोग। सबसे पहले एक बार आपको मालूम होना चाहिए कि चंद्रयान फर्स्ट को कब प्रक्षेपित किया गया था, तो 2008 में प्रक्षेपित किया गया था चंद्रयान फर्स्ट को। अगर हम लोग बात करेंगे चंद्रयान टू को कब प्रक्षेपित किया गया था, तो 2019 में, ठीक है। कितने साल बाद? 11 साल बाद प्रक्षेपित किया गया था। आपसे रॉकेट पूछा है किस रॉकेट की सहायता से चंद्रयान फर्स्ट को प्रक्षेपित किया गया था, तो P S L V C ग्यारह रॉकेट से चंद्रयान फर्स्ट को प्रक्षेपित किया गया था। आपके सेट में यह भी पूछ सकता है कि चंद्रयान टू को किस रॉकेट से प्रक्षेपित किया गया था, तो G S L V mark three से चंद्रयान टू जो कि आपका 2019 में प्रक्षेपित किया गया। ये दोनों रॉकेटों को आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो अभी इसका सही ऑप्शन कौन सा होगा? पहला वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर आए हो तो नीचे आपको लाल रंग की सब्सक्राइब की बटन दिखेगी, उसे दबाकर लाल से काली कर दीजिएगा ताकि आने जो वीडियो है वो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। दूसरा क्वेश्चन है, भारत के कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय ने प्रतिवर्ष किस दिन राष्ट्रीय महिला दिवस मनाने की घोषणा की है? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। इस सेट में जितने आपको जीएस के क्वेश्चन कराए जा रहे हैं वो काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चन है। अगर आप इसमें से 25 से 30 क्वेश्चन भी कर लेते हैं तो आपके जीएस जो है वो बेहतर मानी जाएगी। तो 2016 से ये दिवस मनाना स्टार्ट किया गया है। राष्ट्रीय महिला किसान दिवस मनाया जाता है 15 अक्टूबर को, ठीक है, याद रखिएगा। तो सही ऑप्शन होगा दूसरा ऑप्शन। अगर आपसे पूछे कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है, तो 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। 30 जनवरी को क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय शहीद दिवस मनाया जाता है। गांधी जी की इस दिन मृत्यु हुई थी 30 जनवरी को, तो शहीद दिवस मनाया जाता है 30 जनवरी को। 24 अक्टूबर को क्या हुआ था? 24 अक्टूबर को यूनाइटेड नेशन डे होता है, संयुक्त राष्ट्र संघ का डे होता है। 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी, तो 24 अक्टूबर को ही संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा 15 अक्टूबर। आपको मैंने सारे दिवस याद करा लिए हैं, तो सारे दिवस को आप लोग दिमाग में लेकर चलिएगा। तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से गुणसूत्र लड़की के जन्म के कारक होते हैं? ये चार ऑप्शन आपको दी गए हैं, करने का प्रयास करिए।
देखिए, मानव के शरीर में छियालीस गुणसूत्र होते हैं। अगर जोड़ी के रूप में बात करेंगे तो तेईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं महिला और पुरुष दोनों में। लेकिन अगर पुरुष की बात करेंगे तो बाईस जोड़ा तो सेम होता है महिला पुरुष दोनों में, लेकिन तेईसवां जो जोड़ा होता है वो सिक्स क्रोमोसोम होता है। अगर पुरुष में बात करेंगे तो तेईसवें जोड़े में एक एक्स होता है और एक वाई होता है, ठीक है। अगर महिला की बात करेंगे तो बाईस जोड़ी तो सेम होंगे, जो तेईसवां जोड़ी होगा एक एक्स होगा और एक एक्स होगा, दोनों एक्स एक्स होते हैं। अगर दोनों आपस में क्रिया करते हैं तो यदि एक्स वाला एक्स के साथ मिल जाता है तो इससे लड़की उत्पन्न होती है, ठीक है, याद रखिएगा। तो आपसे पूछा है लड़की के जन्म के लिए कारक कौन सा गुणसूत्र है, तो एक्स और एक्स जब आपस में मिलते हैं तो लड़की उत्पन्न होती है। अगर वाई और एक्स आपस में मिलते हैं, एक्स और वाई, तो इससे लड़का उत्पन्न होता है, ठीक है। तो यहाँ पर से आप जान गए कि जेंडर कौन डिसाइड करता है, लड़का होगा कि लड़की होगा, ये पुरुष ही डिसाइड करता है, क्योंकि पुरुष के पास ही जो सेक्स क्रोमोसोम होता है एक एक्स होता है और एक वाई होता है। महिला के पास तो एक्स और एक्स ही होते हैं। तो जेंडर कौन डिसाइड करता है, पुरुष का गुणसूत्र डिसाइड करता है। सही ऑप्शन होगा लड़की पूछा था तो एक्स एक्स, अगर लड़का पूछेगा तो एक्स वाई, ठीक है, याद कर लीजिएगा। चौथा क्वेश्चन है, इनमें से जनवरी 2021 में एलआईसी के नए प्रबंधक निदेशक पद पर किसे नियुक्त किया गया है? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। देखिए जनवरी 2021 से अभी देखिए चल रहा है मार्च 2022, तो अभी चेंज हो गए हैं। जो एलआईसी के नए एमडी बने हैं, पहले देखिए जनवरी 2021 में सिद्धार्थ मोहंती थे, ठीक है, तो उस समय ये पहला ऑप्शन सही था। अभी इस समय बीसी पटनायक, बीसी पटनायक जो हैं वो एलआईसी के नए प्रबंधक निदेशक बनाए गए हैं अक्टूबर 2021 में। ये जनवरी का पूछा है, मैं आपको अपडेट कर देता हूं, तो याद कर लीजिएगा। बीसी पटनायक जो हैं वो नए एमडी बनाए गए हैं एलआईसी के। अगर हम बात करें एलआईसी के अध्यक्ष कौन है इस समय, तो एलआईसी के अध्यक्ष हैं एमआर कुमार, जिसे हम सीईओ भी कह सकते हैं और अध्यक्ष भी कह सकते हैं। 2021 में सिद्धार्थ मोहंती थे, अभी बीसी पटनायक हो गए हैं, ठीक है। एलआईसी की बात करेंगे, एलआईसी की स्थापना कब हुई थी? 1 सितंबर 1956 को एलआईसी की स्थापना की गई थी। बीमा कंपनी है, याद रखिएगा। इसके हेडक्वार्टर की बात करेंगे, हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। ये सभी बातें आपको याद करके चलनी है आने वाली अगर आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो। पांचवा क्वेश्चन है, पूर्वी भारत की प्रधानमंत्री ऊर्जा गंगा परियोजना किससे संबंधित है? ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। पूर्वी भारत मतलब पूर्वी भारत को जोड़ने वाली ऊर्जा गंगा परियोजना किससे संबंधित है?
चारों ऑप्शन आपको कंफ्यूज करेंगे। इसका सही ऑप्शन होगा प्राकृतिक गैस की पाइपलाइन। ठीक है, देखिए गंगा नाम आ गया, इसका मतलब गंगा सफाई नहीं होगा, ऊर्जा गंगा भी लिखा है ना, तो प्राकृतिक गैस की पाइपलाइन होगी जो कि गंगा का नाम दिया गया है क्योंकि वाराणसी से इसे स्टार्ट किया गया है। 24 अक्टूबर 2016 को प्रधानमंत्री मोदी जी द्वारा ऊर्जा गंगा परियोजना स्टार्ट की गई है। इसमें जो प्राकृतिक गैस है जैसे कि पीएनजी पाइप्ड नेचुरल गैस है, ये पाइप बिछाई जाएगी कहाँ से, वाराणसी से लेकर के उड़ीसा तक जाएगी। पूर्वी भारत की बात किया है ना, तो उड़ीसा तक जाएगी। ये लगभग 2655 किलोमीटर की ये पाइपलाइन बिछाई जाएगी। तो याद रखिएगा ऊर्जा गंगा परियोजना किससे संबंधित है, पीएनजी पाइप्ड नेचुरल गैस, ठीक है, प्राकृतिक गैस से संबंधित है। छठवां क्वेश्चन है, 1901 में प्रथम नोबेल शांति पुरस्कार विजेता हेनरी डूरंट किस संगठन का गठन किया था? ये चार ऑप्शन दिए गए। आपको मालूम है कि नोबेल जो प्राइस मिलना स्टार्ट हुए हैं वो 1901 से हुए हैं, तो प्रथम नोबेल शांति पुरस्कार विजेता आपसे पूछा गया है। ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। सही ऑप्शन होगा, देखिए प्रथम नोबेल प्राइज तो मिला था हेनरी डूरंट को, ठीक है, तो इन्होंने किस संगठन की स्थापना की थी? इंटरनेशनल रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना की थी, ठीक है, याद रखिएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा? दूसरा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। इनके साथ में फ्रेंच पीस सोसाइटी जिसकी स्थापना की थी फ्रेडरिक पैसी ने, इन दोनों को 1901 में शांति पुरस्कार दिया गया था। लेकिन क्वेश्चन और भी आपके एग्जाम में आता है, जैसे कि पूछा जाता है इंटरनेशनल रेड क्रॉस सोसाइटी को कितने बार नोबेल प्राइज दिया गया है शांति का, तो तीन बार मिला है। 1917 मिला, 1944 में मिला है, उन्नीस में मिला है, ठीक है, तीन बार इस संस्था को मिला है, रेड क्रॉस संस्था को तीन बार मिला है, जबकि पहली बार हेनरी डूरंट को मिला था। इसके बाद इस संस्था को दिया जाने लगा है। याद रहेगा आपको, 8 मई को हेनरी डूरंट का बर्थडे होता है, इसलिए 8 मई को इंटरनेशनल रेड क्रॉस डे मनाया जाता है। बात करेंगे इंटरनेशनल रेड क्रॉस सोसाइटी जो है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो जिनेवा में है। ये संस्था कब स्टार्ट की गई थी, तो अठारह में ये संस्था को स्टार्ट किया गया था। ये सारी बातें आपको याद रखनी है कि रेड क्रॉस डे कब मनाया जाता है, 8 मई को मनाया जाता है। हेडक्वार्टर कहाँ पर है, जिनेवा में है। कब स्टार्ट किया था, अठारह में। पहली बार 1901 में हेनरी डूरंट को मिला था, जबकि तीन बार 1917 में, 1944 में, उन्नीस में इस संस्था को नोबेल प्राइज मिला है। सातवां क्वेश्चन है, ई तीन सौ का सामान्य नाम बताना है आपको। ये चार ऑप्शन दिए गए। अगर आप मार्केट में कोई विटामिन खरीदने जा रहे हैं तो अगर आपने बोला vitamin D, vitamin A, vitamin C या फिर विटामिन बी बोला, तो ई तीन सौ के नाम से कौन सा विटामिन जो है वो मार्केट में प्रचलित है?
सही ऑप्शन है विटामिन सी। अगर आप विटामिन सी की टेबलेट मांगने जाएंगे तो आपको ई तीन सौ नाम की टेबलेट दी जाएगी, ठीक है। तो ई तीन सौ किसकी टेबलेट है? Vitamin C. सही ऑप्शन होगा तीसरा वाला ऑप्शन। आठवां क्वेश्चन है, किस प्रकार की मिट्टी में कपास का उत्पादन सबसे अच्छा होता है? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। कपास के उत्पादन के लिए सबसे अच्छी मिट्टी जो होती है वो काली मिट्टी होती है। एग्जाम में ढेर सारे क्वेश्चन जो हैं वो काली मिट्टी से पूछे जाते हैं। जैसे काली मिट्टी को और किस नाम से जाना जाता है? तो काली मिट्टी को रेंगुर मिट्टी भी कहा जाता है, ठीक है, याद रखिएगा, रेंगुर मिट्टी काली मिट्टी को ही कहा जाता है। और काली मिट्टी किस कारण से काली होती है? तो टिटनी फेरस मैग्नेटाइट, ठीक है, टिटनी फेरस मैग्नेटाइट के कारण काली मिट्टी जो होती है वो काले कलर की होती है। ये कहाँ पर पाई जाती है? खास करके गुजरात और महाराष्ट्र में ये ज़्यादा पाई जाती है, ठीक है। काली मिट्टी गुजरात में ज़्यादा है, उसके बाद महाराष्ट्र में। अगर सूती वस्त्र की बात करेंगे तो सूती वस्त्र के उत्पादन में महाराष्ट्र ज़्यादा है, गुजरात कम है। ये दोनों चीज़ें आपके एग्जाम में पूछी जाती हैं, ठीक है। अब ये काली मिट्टी में किसकी अधिकता होती है? फेरस की, चूना की, एल्युमिनियम की, मैग्नीज की, इन सभी चीज़ों की अधिकता होती है काली मिट्टी में। तो कपास का से कपास होता है, का से काली मिट्टी होती है। नौवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक इंटरनेट ब्राउजर नहीं है? इंटरनेट ब्राउजर जिससे आप सर्च करते हैं, क्रोम, सफारी, फायरफॉक्स या फिर पांडा। देखिए पांडा कोई इंटरनेट ब्राउजर नहीं है, पांडा एक प्रकार का एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है, तो पांडा इंटरनेट ब्राउजर नहीं है, बाकी तीनों ऊपर के हैं। दसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कार्रवाई सविनय अवज्ञा आंदोलन के शुरू होने की वजह बनी? सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि सविनय अवज्ञा आंदोलन कब स्टार्ट हुआ था, तो 1930 के आसपास स्टार्ट हुआ था। तो 1930 के आसपास घटना हुई थी दांडी यात्रा। दांडी यात्रा कब स्टार्ट की गई थी? 12 मार्च 1930 को गांधी जी साबरमती आश्रम से दांडी के लिए यात्रा स्टार्ट किए थे। 79 समर्थकों के साथ में गांधी जी ने 12 मार्च 1930 को दांडी यात्रा प्रारंभ की। साबरमती से दांडी तक की यात्रा थी, 240 मील की यात्रा थी। अगर इसे किलोमीटर में चेंज करेंगे तो 386 किलोमीटर बनेगा ये। 79 समर्थकों के साथ में साबरमती से चले और पहुंचे कब थे? 6 अप्रैल 1930 को जाकर के दांडी पहुंचे 24 दिन में, और वहां पर नमक कानून को तोड़ करके सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट किया। तो सही ऑप्शन होगा दांडी यात्रा से सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी। सुभाष चंद्र बोस ने नेपोलियन ने एक यात्रा की थी एल्बा से पेरिस की, तो सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी की इस यात्रा को नेपोलियन के एल्बा से पेरिस की यात्रा से तुलना की थी। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, आयतन के आधार पर विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, करने का प्रयास करिए। आयतन के आधार पर आयतन के आधार पर पूछें या फिर अपवाह क्षेत्र में प्रथम या फिर चौड़ाई में प्रथम। देखिए, कुछ नदियां जो होती हैं वो लंबी होती हैं और कुछ होती हैं वो चौड़ाई को साथ में लेकर चलती हैं। तो आपसे आयतन के आधार पर पूछा है, मतलब जिसमें पानी ज़्यादा हो, आयतन ज़्यादा हो, अपवाह क्षेत्र उसका काफ़ी बड़ा हो। तो ऐसी नदी कौन सी है? अमेजन नदी है। इसका अपवाह क्षेत्र बड़ा है, पानी ज़्यादा है, चौड़ाई ज़्यादा है इसकी। और लंबाई की बात करेंगे कितनी लंबी है ये, बासठ छियानवे किलोमीटर लंबी है। कहाँ पर बहती है? दक्षिण अमेरिका में बहती है अमेजन नदी, ठीक है। अगर लंबाई की बात करेगा तो नील नदी जो है वो विश्व की सबसे लंबी नदी है। कितने किलोमीटर की है? छाछठ नब्बे किलोमीटर की है। ये अफ्रीका में पड़ती है और ये दक्षिण अमेरिका में पड़ती है, ठीक है। लंबाई में पूछेगा तो नील नदी, आयतन में पूछेगा, चौड़ाई में पूछे, अपवाह क्षेत्र में पूछे तो उसमें आपको अमेजन नदी को सही करना है। अगर पीली नदी की बात करें तो ह्वांगहो नदी जो है वो पीली नदी है। भारत में अगर बात करेंगे आयतन के आधार पर, भारत में चौड़ाई के आधार पर ब्रह्मपुत्र नदी जो है वो आयतन के आधार पर सबसे बड़ी नदी है, ठीक है, याद रखेंगे आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन है, भारत के प्रथम स्वदेशी उपग्रह प्रक्षेपण यान बताना है आपको, नाम बताइए। अगर हम लोग बात करें प्रथम स्वदेशी उपग्रह बात करेंगे तो रोहिणी उपग्रह था जो पूरी तरह से भारत में बनाया गया था, ठीक है। कब इसे प्रक्षेपित किया गया? 18 जुलाई 1980 को रोहिणी उपग्रह को प्रक्षेपित किया गया। किस यान से या फिर किस रॉकेट से? S L V three rocket से। तो इसका सही उत्तर होगा लास्ट वाला। एस एल वी का फुल फॉर्म होता है सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, ठीक है, याद रखेंगे आप लोग। आपसे पूछा गया उसका प्रक्षेपण यान, आपसे उपग्रह नहीं पूछा गया, उपग्रह पूछा जाएगा तो रोहिणी सही कीजिएगा। अगर पूछा जाए पहला उपग्रह तो पहला उपग्रह था आर्यभट्ट, लेकिन स्वदेशी पूछेगा तो रोहिणी सही कीजिएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प वित्तीय समावेशन का विवरण हो सकता है? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। वित्तीय समावेशन की जो परिभाषा होती है वही इस चार ऑप्शन में आपको देखने को मिल जाएगी। इसका सही ऑप्शन होगा दूसरा ऑप्शन, निर्धनों को सस्ते मूल्यों पर वित्तीय सेवाएं वितरण करना, यही वित्तीय समावेशन होता है, ठीक है। जो समाज में पिछड़े होते हैं, कम आय के लोग होते हैं, उनको वित्तीय सहायता अगर आप प्रदान करते हैं तो उसे ही कहते हैं वित्तीय समावेशन, ठीक है। दूसरा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित होने वाले प्रथम चीनी नागरिक का आपको नाम बताना है। बहुत ही कम ऐसे आपको चीनी नागरिक मिलेंगे जिन्हें नोबेल का प्राइज मिलता है, क्योंकि वहाँ तानाशाही होता है शासन, आप सरकार के खिलाफ कुछ बोल नहीं सकते हैं।
तो नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित होने वाले प्रथम चीनी नागरिक लियू सिया ओबे, लास्ट वाला ऑप्शन सही ऑप्शन है। ये चीन में मानवाधिकार कार्यकर्ता थे, साहित्यकार थे, आलोचक थे, जिन्हें नोबेल शांति पुरस्कार मिला था 2010 में, ठीक है। फिर इनको जेल भेज दिया गया और 2017 में इनकी मृत्यु भी हो गई, ठीक है। तो अगर पहले चीनी नागरिक की बात करेंगे तो लेउ सिया ओबे थे, ये बात आपको याद करनी पड़ेगी। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, टार्च सर्च लाइट और वाहन की हेडलाइट में प्रकाश का शक्तिशाली समांतर किरण पुंज उत्पन्न करने के लिए समानता किस प्रकार के दर्पण का उपयोग किया जाता है? बताइए। देखिए, दो ही प्रकार के दर्पण का आपको कंफ्यूजन होगा, एक उत्तल दर्पण और एक अवतल दर्पण। ये दोनों ही प्रकार से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। टार्च जो आपकी होती है, सर्च लाइट होती है, ये दूर तक उनका प्रकाश जाना चाहिए। हेडलाइट जो होती है आगे लगी होती है वाहनों के, तो उसमें अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। दाढ़ी बनाने में, आँख कान नाक के जो डॉक्टर होता है उसमें, ये सभी में अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। तो सही ऑप्शन होगा तीसरा वाला ऑप्शन। अब देखिए, जैसे कि आप देखते हैं कोई कार जा रही है, उसका जो रियर व्यू मिरर होता है, जो बगल में लगा होता है, वो उत्तल लेंस का होता है। ये भी एग्जाम में आपके क्वेश्चन पूछा जाता है कि गाड़ियों में जो बगल में मिरर लगा होता है पीछे की गाड़ियों को देखने के लिए, उसमें उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। परावर्तक लैंपों में उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है, जिसमें विस्तार, विस्तार क्षेत्र जो होता है वो अधिक होता है। तो अभी यहाँ पर आपका अवतल दर्पण सही ऑप्शन होगा। सोलह नंबर क्वेश्चन है, उर्दू को किस रूप में जाना जाता है? बताइए, उर्दू को किस रूप में जाना जाता है? तो लश्करी जबान के रूप में भी जाना जाता है। सही ऑप्शन होगा पहला ऑप्शन। इसको आपको याद करना पड़ेगा, उर्दू को किस रूप में जाना जाता है, इसे लश्करी जबान भी कहते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, अठारह सौ तिहत्तर में किस वायसराय के शासनकाल में बंगाल की स्थायी बंदोबस्त लागू की गई थी? सबसे पहले इसमें सुधार करिएगा, ये अठारह सौ तिहत्तर जो है यहाँ पर गलत लिखा गया है, यहाँ पर सत्रह सौ तिरानवे होना चाहिए था, क्योंकि बंगाल में स्थायी बंदोबस्त जो लागू किया गया था वो सत्रह सौ तिरानवे में लागू किया गया था। इसको देखिए बनाया था जॉन शोर ने, लेकिन लागू किया था लॉर्ड कॉर्नवालिस ने या फिर चार्ल्स कॉर्नवालिस ने। तो सही ऑप्शन होगा लास्ट वाला ऑप्शन। देखिए कॉर्नवालिस का जो कार्यकाल था वो सत्रह सौ छियासी से लेकर के सत्रह सौ तिरानवे तक था, फिर बाद में अठारह सौ पाँच में फिर से एक बार आया ये, तो यहाँ पर अठारह सौ तिहत्तर तो किसी हिसाब से हो ही नहीं सकता है।
ये अगर बात करेंगे तो 19 परसेंट क्षेत्र पर कार्य करती थी, जैसे कि बंगाल, बिहार, उड़ीसा, वाराणसी, उत्तरी भाग जो मद्रास का था वहाँ पर 19 परसेंट क्षेत्र पर स्थायी बंदोबस्त को लागू किया गया था। तो याद कर लिया आपने, लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में स्थायी बंदोबस्त लागू की गई थी। इसमें देखिए ये होता था कि कंपनी क्या करती थी या फिर वायसराय क्या करता था, एक जमींदार नियुक्त कर देता था, जैसे कि आपके क्षेत्र में या फिर आपके गांव में जमींदार नियुक्त कर देगा तो वो लगान की वसूली करेगा। लगान की वसूली इस हिसाब से करता था कि देखिए 11 भाग बनाता था, 11 भाग में दस बटे ग्यारह कॉर्नवालिस को देता था, कंपनी को देता था, और एक बटे ग्यारह भाग जो है वो स्वयं रखता था। तो जमींदार ये सोचता था कि मैं अधिक से अधिक लगान को वसूलूं ताकि एक बटे जो उसका ग्यारह भाग है वो ज़्यादा पड़े, ठीक है। इस हिसाब से किसानों में काफ़ी आक्रोश आ गया, किसान गरीब होते गए क्योंकि लगान उनसे ज़्यादा से ज़्यादा जमींदार वसूलना चाहते थे। अठारह नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2019 की मसौदा समिति के अध्यक्ष कौन थे? ये चार ऑप्शन दिए गए। जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनाई गई है इसके लिए एक समिति बनाई गई थी कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति नई वाली कैसी होगी, तो इस समिति के अध्यक्ष कौन थे? के कस्तूरी रंजन। के कस्तूरी रंजन का आपने नाम सुना होगा, ये इसरो के पूर्व प्रमुख भी थे और वरिष्ठ वैज्ञानिक भी थे। इन्हीं के द्वारा राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनाई गई है और इसके अध्यक्ष थे। सही ऑप्शन होगा दूसरा वाला ऑप्शन। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के भाग चार का अनुच्छेद तैंतालीस का बी क्या कहता है या फिर किससे संबंधित है? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए, करने का प्रयास करिए। देखिए अगर तैंतालीस बी की बात करेंगे तो ये बाद में जोड़ा गया, सत्तानवे संशोधन में, सत्तानवे संशोधन जो हुआ 2011 में, तब इसको जोड़ा गया। और ये किस लिए जोड़ा गया? सहकारी समितियों के लिए जोड़ा गया। सहकारी समिति क्या होती है? जैसे कि कोऑपरेटिव, साथ में मिलकर के बनाई गई जो समिति होती है उसे कहते हैं कोऑपरेटिव सोसाइटीज या फिर सहकारी समिति। उसके लिए नीति निर्देशक सिद्धांतों में ये किया गया, तैंतालीस का बी आर्टिकल रखा गया। तो सही ऑप्शन होगा तीसरा वाला ऑप्शन। बीस नंबर क्वेश्चन है, ब्रिटिश प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल को किसके लिए नोबेल प्राइज मिला था? ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। ये नोबेल प्राइज कब मिला था? उन्नीस सौ तिरपन में मिला था। तो विंस्टन चर्चिल को साहित्य के लिए नोबेल प्राइज मिला था। और ये क्वेश्चन आप लोग याद कर लीजिएगा, किसी भी प्रधानमंत्री को साहित्य में मिला पहला नोबेल पुरस्कार था, तो सही ऑप्शन होगा तीसरा वाला ऑप्शन। देखिए बराक ओबामा को मिला है 2009 में, लेकिन शांति के लिए मिला है। ओबामा को शांति के लिए नोबेल प्राइज मिला है। लेकिन अगर हम बात करेंगे किसी प्रधानमंत्री को साहित्य के लिए मिला तो विंस्टन चर्चिल को मिला था। तीसरा ऑप्शन सही ऑप्शन है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, भारत सरकार द्वारा अधिग्रहित निम्नलिखित में से कौन सी नीति राज्य के नीति निर्देशक तत्व द्वारा निर्देशित नहीं है? सबसे पहले नीति निर्देशक सिद्धांतों की बात करेंगे तो आर्टिकल 36 से लेकर के इक्यावन तक नीति निर्देशक सिद्धांत रखे गए हैं। भाग की बात करेंगे तो भाग चार में नीति निर्देशक सिद्धांतों की बात की गई है। कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड देश से प्रभावित होकर के इसे हमारे संविधान में लिया गया। अब इसमें कौन सा शामिल नहीं है? ग्राम पंचायतों का गठन जो है आर्टिकल 40 में है, तो ये तो है। समान नागरिक संहिता जिसे कहते हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड, ये आर्टिकल 44 में है। मादक पेय के सेवन का प्रतिषेध ये गांधी जी के द्वारा ऐड किया गया था, आर्टिकल 47 में है ये। भवन निर्माण संबंधी उपनियमों की तैयारी ये राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में नहीं है। बाकी तीनों मैंने आर्टिकल भी आपको बता दिए हैं, तो ये सारे तीनों ऊपर के हैं, लास्ट वाला नहीं है। 22 नंबर क्वेश्चन है, मणिपुरी शास्त्रीय नृत्य में प्रायः भगवान को किस कथा प्रसंगों का चित्रण किया जाता है? मणिपुरी शास्त्रीय नृत्य है तो इसमें किस प्रकार का कथा प्रसंग किया जाता है? तो इसमें राधा कृष्ण का एक प्रेम प्रसंग के रूप में पूरा प्रस्तुत किया जाता है। तो कृष्ण जी के बारे में इसमें चर्चा की जाती है पूरे प्रसंग में। 18वीं शताब्दी में वैष्णव संप्रदाय के द्वारा ये मणिपुरी शास्त्रीय नृत्य जो है विकसित किया गया था। तो कृष्ण जी के बारे में इसमें कथा प्रसंग या फिर एक कृष्ण जी से संबंधित ये नृत्य आपका होता है मणिपुरी, जो कि एक शास्त्रीय नृत्य में आता है। तेईस नंबर क्वेश्चन है, किस संधि पर हस्ताक्षर के बाद यूरोपीय समुदाय को यूरोपीय संघ के रूप में जाने जाने लगा? ठीक है, ये चार ऑप्शन है। देखिए, यूरोपीय समुदाय जो है 28 देशों का एक समूह है, जिसमें 19 देश जो हैं ये यूरो मुद्रा वहाँ पर चलती है, 9 देश में अर्नवी मुद्रा चलती है। तो ये संधि कहाँ पर हुई थी और कौन से सन में हुई थी, ये आपसे पूछा गया। सही ऑप्शन होगा द ट्रीटी ऑफ मास्ट्रिच उन्नीस सौ बानवे में हुई थी। ये मास्ट्रिच पड़ता है, नीदरलैंड में पड़ता है और इसके द्वारा ही, संधि के द्वारा ही यूरोपीय सेंट्रल बैंक की स्थापना भी की गई थी। ये संस्था किस रूप में काम करती है? यूरोपीय समुदाय जो है शांति के लिए, कल्याण के लिए, व्यापार के लिए ये संस्था काम करती है। शीत युद्ध की समाप्ति के बाद ही ये संगठन का निर्माण किया गया था और 2002 के बाद में यूरो मुद्रा जो है वो प्रचलन में आ गई थी। ठीक है, तो कौन सी संधि के द्वारा यूरोपीय संघ बना? The treaty of Maastricht उन्नीस सौ बानवे। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना का उद्देश्य क्या है? ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना कब स्टार्ट की गई थी?
8 अप्रैल 2015 को प्रधानमंत्री मुद्रा योजना स्टार्ट की गई थी, याद रखेंगे आप लोग। और ये किस लिए स्टार्ट की गई थी? गैर कॉर्पोरेट लघु व्यापार क्षेत्र को वित्तीय सहायता प्राप्त करने के लिए 10 लाख तक का कर्ज जो मिलेगा वो लघु उद्योगों के लिए मुद्रा योजना के तहत जो है वो दिया जाएगा। तो सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा? पहला वाला ऑप्शन जो है वो सही ऑप्शन। 25 नंबर क्वेश्चन है, ताजमहल की सजावट के लिए मुख्यतः किस वास्तु तकनीक का इस्तेमाल किया गया था? ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी कम लोग को ये क्वेश्चन मालूम होगा। इसका सही ऑप्शन है पिटरा दुर्ग, ठीक है। इसका पिटरा दुर्ग को अगर हिंदी में कहें तो इसको कहते हैं जड़ना। पहली बार इसका इस्तेमाल रोम में किया गया था। इसमें क्या होता है कि उत्कृष्ट पद्धति से कटे हुए या फिर जड़े हुए, तरासे हुए चमकीले रंगीन पत्थर के टुकड़े जो होते हैं वो पत्थर में ही उसके द्वारा चित्रकारी की जाती है। सबसे पहले बात करें तो एतमाउद्दौला का मकबरा जो कि आगरा में बना है, जहांगीर की पत्नी थी नूर जहां, उनके पिता का नाम था गयास बेग, उनकी ही याद में एतमाउद्दौला का मकबरा आगरा में बनाया गया है। सबसे पहले उसमें पितरा दुर्ग का इस्तेमाल किया गया था, तकनीक का इस्तेमाल किया गया था, बाद में ताजमहल में भी किया गया। तो सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा? सही ऑप्शन होगा पहला वाला ऑप्शन, ठीक है, पिटरा दुर्ग नामक जड़ाऊ का काम किया गया था। 26 नंबर क्वेश्चन है, पशुओं में इनमें से किस फाइला में उनके पैर जुड़े होते हैं? आप देखते होंगे कि कई जगत होते हैं, उसमें किस जगत में पैर जुड़े हुए होते हैं? नोमोटोड में, आर्थ्रोपोड में, एकाइनोडर्मेटा या फिर एनेलिडा। देखिए नाम से ही स्पष्ट है, आर्थ्रोपोड, आर्थो मतलब होता है ज्वाइंट और पोड मतलब होता है फुट। जिनके पैर जुड़े होते हैं उनको आर्थ्रोपोडा में या फिर आर्थ्रोपोड में रखा गया है। ये जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ है, सबसे बड़ा संघ जो है वो आर्थ्रोपोडा है, याद रखिएगा। इसमें मक्खी, मच्छर, केकड़ा, झींगा, मधुमक्खी आती हैं। तो इस हिसाब से आप याद कर सकते हैं कि मक्खी, मच्छर और मधुमक्खी तो ढेर सारी है ना, तो सबसे बड़ा संघ कौन सा होगा? आर्थ्रोपोडा होगा। कीट मकोड़े इसी में आते हैं और उनके पैर जो होते हैं जुड़े हुए होते हैं। 28 नंबर क्वेश्चन है, चांदी किस पदार्थ के साथ अपक्रिया करके काली पड़ जाती है? आप अगर चांदी के आभूषण यूज करते होंगे तो हाथ पर अगर पहनते हैं या फिर पैर में पहनते हैं तो देखते होंगे चांदी धीरे धीरे करके काली पड़ना स्टार्ट हो जाती है। तो चांदी कैसे क्रिया करती है? मान लीजिए एजी जो है वो एच टू एस वायुमंडल में होता है और साथ में ऑक्सीजन तो होता ही है। इन तीनों से क्रिया करके ए जी टू एस बना लेता है, ठीक है। यहाँ पर चांदी तो आपकी सफ़ेद कलर की थी, लेकिन जब ए जी टू एस बनता है, जब सल्फर के साथ ये क्रिया कर लेती है तो सिल्वर सल्फाइड बना लेती है और एच टू गैस उड़ जाती है। तो यहाँ पर ए जी ने किसके साथ क्रिया की? गंधक के साथ क्रिया किया, सल्फर के साथ में क्रिया किया, इस कारण से चांदी काली पड़ जाती है, ठीक है। तो ए जी टू एस बन जाता है। चांदी किसके कारण से काली पड़ती है? गंधक, या फिर ऑप्शन में आपके सल्फर भी लिख सकता था, गंधक सल्फर एक ही होता है। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प संयुक्त राष्ट्र के अंग का उनके मुख्यालयों के साथ में सही युग्म नहीं है? मतलब इसका आपको हेडक्वार्टर बताए गए हैं, इसमें से बताइए गलत कौन सा है। संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक वैज्ञानिक सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को पेरिस में है, बिल्कुल सही है। International court of justice Hague Netherland में बिल्कुल सही है। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु एजेंसी वियना में है, बिल्कुल सही है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ये न्यूयॉर्क में नहीं है, ये जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। तो गलत कौन सा युग्म है? पहला वाला ऑप्शन जो है वो सही ऑप्शन है। आपसे गलत पूछा गया था तो गलत पहला वाला ऑप्शन है, न्यूयॉर्क में नहीं है, जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। तीस नंबर क्वेश्चन है, कंप्यूटर का ऑपरेटिंग सिस्टम किसका एक उदाहरण है? ये चार ऑप्शन दिए गए हैं। कंप्यूटर का जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो एक प्रकार का सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। ऑपरेटिंग सिस्टम को हम लोग सिस्टम सॉफ्टवेयर भी कहते हैं। तो किसका उदाहरण है ये? दूसरा वाला ऑप्शन जो है ये सही ऑप्शन होगा। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, भारत में सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक किसे माना जाता है? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। इसका सही ऑप्शन होगा option number two, Lord Minto. देखिए मिंटो जो थे 1909 में सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक जो माना जाता है वो लॉर्ड मिंटो को माना जाता है। इन्होंने क्या किया था? मार्ले मिंटो सुधार लाया था। मार्ले मिंटो सुधार लाया था। तो मिंटो कौन थे उस समय? वायसराय थे भारत के। जो मार्ले थे ये मिंटो के सचिव थे, ठीक है। तो जब भी कोई योजना आती है तो प्रधानमंत्री के नाम से चलती है, उसके सचिव के नाम से नहीं चलती है। तो यहाँ पर मार्ले भी ऑप्शन में दिया है ना, तो इसे आप नहीं सही करेंगे। जो वायसराय चलाएगा, सचिव ने बनाई थी लेकिन वायसराय ने लागू की, इसलिए 1909 का जो सुधार अधिनियम था मार्ले मिंटो सुधार, वो लॉर्ड मिंटो के नाम से जाना जाता है। इसमें क्या किया गया था? मुसलमानों के लिए अलग से निर्वाचन पद्धति बनाई गई थी, इसलिए सांप्रदायिकता फैलाने की कोशिश की गई थी। तो सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक किसे माना जाता है? लॉर्ड मिंटो को माना जाता है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने संवाद कौमुदी अखबार की शुरुआत की थी? बताइए, संवाद कौमुदी अखबार की शुरुआत किसने की थी?
सही ऑप्शन होगा राजा राम मोहन राय ने की थी, याद रखिएगा। चलिए कमेंट बॉक्स में आप लोग ये बताइएगा कि राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी। बहुत बार आपके एग्जाम में पूछा जाता है और मैंने पिछले सेटों में आपको, आप अगर जाकर के देखेंगे, इसके पहले मैंने आपको 12 सेट कराए, वहाँ पर मैंने आपको बताया है कि राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। ठीक है, तो संवाद कौमुदी राजा राम मोहन राय की थी। अगर हम लोग राजा राम मोहन राय की संस्था की बात करेंगे तो 1815 में आत्मीय सभा की स्थापना की थी राजा राम मोहन राय ने। 1825 में वेदांत कॉलेज की स्थापना की थी राजा राम मोहन राय ने। 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना की थी राजा राम मोहन राय ने। ये सारी चीज़ें आपको याद करके चलनी है। कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन है? लास्ट वाला ऑप्शन सही ऑप्शन है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा एक ताम्र अयस्क है? अयस्क देखिए क्या होता है, कोर जो होता है वो पूरा शुद्ध रूप से नहीं होता। जैसे आपको तांबा निकालना है तो तांबा जो होगा वो मिश्रित रूप में होगा। अयस्क से आप तांबा निकालेंगे और भी चीज़ें अयस्क निकल सकती हैं। तो ताम्र अयस्क कौन सा है जिससे आप तांबा को निकालेंगे? सही ऑप्शन होगा मेलाकाइट। मेलाकाइट से तांबा निकाला जाता है, ये एक अयस्क है। तो कौन सा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा? दूसरा ऑप्शन सही ऑप्शन है। अगर इसके फार्मूले की बात करेंगे तो C O C U C O three plus C U O H का होल ट्वाइस। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कापर आ रहा है ना, तो ये पूरा अयस्क है। इससे कापर अगर आपको अलग करना है तो अलग से विधि इसका प्रयोग करके कापर आप निकाल सकते हैं। यहाँ पर देखिए क्रोमाइट लिखा गया, क्रोमाइट से क्रोमियम निकाला जाता है। ठीक है, इसका formula F E O C R two O three होता है। तो यहाँ पर से आप फेरस भी निकाल सकते हैं और क्रोमियम भी निकाल सकते हैं, दोनों निकाल सकते हैं क्रोमाइट से, लेकिन मेन रूप से क्रोमियम निकाला जाता है। मैग्नेटाइट से लोहा निकाला जाता है और हेमेटाइट से भी लोहा निकाला जाता है। ठीक है, तो सारी चीज़ें मैंने आपको बताई। तांबा आपसे पूछा था तो मैलाकाइट से तांबा निकाला जाता है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कंप्यूटर का आंतरिक हिस्सा नहीं है? बताइए। Flash drive, RAM, video card, motherboard. इसका सही ऑप्शन होगा पहला वाला ऑप्शन। जो फ्लैश ड्राइव होती है ये एक प्रकार की बाह्य मेमोरी है। ठीक है, तो आंतरिक हिस्सा नहीं है। ये तीनों जो हैं इंटरनल मेमोरी में आती है, रैम, वीडियो कार्ड, मदरबोर्ड, ये सभी इंटरनल भाग हैं, जबकि फ्लैश ड्राइव जो होता है वो बाह्य मेमोरी के अंतर्गत आता है। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, ताप विद्युत संयंत्र और उसके स्थान को निम्नलिखित में सुमेलित जो नहीं है उसकी आपको पहचान करनी है। बताइए, ताप विद्युत संयंत्र लगाए गए हैं उसमें से गलत कौन सा है? पनकी उत्तर प्रदेश में बिल्कुल सही है, ताप विद्युत संयंत्र है। नवेली तमिलनाडु में भी है। तलचर जो है ये असम में नहीं पड़ता है, ये उड़ीसा में पड़ता है। तो तलचर में उड़ीसा में ये लगाया गया है और कोबरा छत्तीसगढ़ ये भी सही है। तो गलत कौन सा है? तलचर, ठीक है, ये असम में नहीं लगाया गया है, याद रखिएगा आप लोग। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, देश और उसकी राजधानी का जो युग में सुमेलित नहीं है उसकी आपको पहचान करनी है। बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स है, बिल्कुल सही है। बहामास की नसाऊ है, बिल्कुल सही है। लीबिया की त्रिपोली है, बिल्कुल सही है। कजाकिस्तान की बिश्केक है, ये गलत है। कजाकिस्तान की पहले राजधानी थी अस्तानी, अस्ताना, अभी राजधानी है नूर सुल्तान, ठीक है। नूर सुल्तान जो है इस समय कजाकिस्तान की राजधानी है, याद कर लीजिएगा। देखिए कजाकिस्तान में 30 साल तक नूर सुल्तान नजरबायेव जो राष्ट्रपति बने, 30 वर्ष बाद इस्तीफा दिया, तो नूर सुल्तान उनके नाम से ही कजाकिस्तान की राजधानी जो है वो नूर सुल्तान बना दी गई है उनके नाम से। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी सिंधु नदी की सहायक नदी नहीं है? तो सिंधु नदी आपको मालूम है कहाँ पर बहती है, जम्मू कश्मीर के पास बहती है। तो वहाँ पर के आसपास की नदियाँ ही सिंधु नदी की सहायक नदी हो सकती हैं। जैसे यहाँ पर चिनाब लिखा है, ब्यास लिखा है, रावी लिखा है, ये सभी सहायक नदियाँ हैं। जबकि गोमती आपको मालूम है, गोमती नदी जो है वो लखनऊ जो है गोमती नदी के किनारे है, तो कहाँ पर जम्मू कश्मीर, कहाँ पर उत्तर प्रदेश, तो ये नदी का कहीं से संबंध नहीं है। गोमती नदी जो है सिंधु नदी की सहायक नदी नहीं है, ठीक है। तो सही ऑप्शन लास्ट वाला ऑप्शन है। अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के कार्य क्षेत्र के अधीन नहीं है? बताइए, आरबीआई ऐसा कौन सा काम है जो नहीं करता है? अंतिम विकल्प के रूप में ऋणदाता है, बिल्कुल सही है। अंतिम विकल्प के रूप में बैंकों को भी ये ऋण देता है, सरकार को भी ये ऋण देता है। सरकार के लिए बैंकर ये बिल्कुल सही है, सरकार को पैसा लेना होता है तो आरबीआई से ही लेती है। मुद्रा जारी करता है, जो भी नोटें आपकी आती हैं वो सभी आरबीआई ही जारी करता है। जनता के लिए बैंकर नहीं है, आप आरबीआई में खाता नहीं खुला सकते कि हमको आरबीआई में खाता खोलना है, तो जनता के लिए बैंकर नहीं है, बाकी सब कुछ ये आरबीआई जो है वो करता है, वो जनता के लिए बैंक नहीं है वो। उनतालीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अंटार्कटिका में स्थित भारतीय अनुसंधान केंद्र नहीं है? दक्षिण गंगोत्री, दक्षिण यमुनोत्री, भारती, मैत्री, ये चार आपको ऑप्शन दिए गए हैं। देखिए अंटार्कटिका जो बात करें तो सबसे दक्षिण में पड़ता है। अगर आप संसार का मैप देखेंगे तो दक्षिण में अंटार्कटिका पड़ता है, तो वहां पर अनुसंधान केंद्र है भारत के। सबसे पहले बनाया गया था दक्षिण गंगोत्री, कब बनाया गया था? उन्नीस सौ चौरासी में, तो ये तो है। भारती बनाया गया था 2012 में। दूसरे नंबर पर मैत्री बनाया गया था 1989 में। तो तीन तो हैं, दक्षिण गंगोत्री, भारती, मैत्री हैं। दक्षिण यमुनोत्री नाम का कोई भी अनुसंधान केंद्र नहीं है, तो सही ऑप्शन होगा दूसरा वाला ऑप्शन। तो यहाँ तक हमारे उनतालीस क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं। इस सीरीज में हमने आपको बताया था चालीस क्वेश्चन है, तो एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़े जा रहे हैं। चलिए कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइएगा। आज का देखिए हमारा चालीस नंबर क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में गांधी जी ने किस सम्मान को लौटा दिया था? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। इसके पहले भी हमने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था कि राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी, इसको भी आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ये आपके लिए मैं दो क्वेश्चन छोड़े जाता हूँ, दोनों काफ़ी इजी क्वेश्चन है, नहीं आएगा तो आपको नेक्स्ट वाले वीडियो में इसकी चर्चा करेंगे। तो ये हमारा अगर बात करें सेट नंबर तेरह है, इसके चालीस क्वेश्चन में से आपने कितने क्वेश्चन को सही किया है आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर आपने पच्चीस से तीस क्वेश्चन भी किए हैं तो आपकी जीएस जो है बेहतर मानी जाएगी, क्योंकि इसमें बहुत ढेर सारे नए नए क्वेश्चन रखे गए थे। ये आपके आने वाले एग्जाम एनटीपीसी टू के लिए और रेलवे group D के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए सीरीज को हम लगातार चला रहे हैं। इसके पहले के वीडियो अगर आप देख लेंगे तो ढेर सारे एग्जाम में आपके क्वेश्चन जो पूछे गए हैं वो आपको मिल जाएंगे। आप लोगों ने सेट भेजे हैं, आप लोग के N T P C C B T one वाले सेट हैं जो आप लोग के लिए करा रहे हैं, और आप इसमें से कितने क्वेश्चन कर पा रहे हैं। अगर आप इस सीरीज़ को लगातार चलाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप जितना कहेंगे उतना आपको कराएंगे। धीरे धीरे करके हम सारी सीरीजों को स्टार्ट कर रहे हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। किसी प्रश्न में अगर आपको डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में उसको कह सकते हैं कि इसका आंसर ये से ये होना चाहिए था। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।